दोस्तों, हरिवंश राय बच्चन भारत के साहित्य में एक बहुत बड़ा नाम, और आज के दौर में अगर हरिवंश राय बच्चन को याद ना किया जाए तो एक गलत बात होगी। अब भला आप ये सोच रहे हैं कि आज के इस दौर में अनलॉक वन में हम आ रहे हैं। नमस्कार दोस्तों, आज के इस दौर में मुझे आ, दोस्तों भारत के साहित्यिक जगत में हरिवंश राय बच्चन की अपनी एक विशिष्ट पहचान है। अब भला आप ये सोचने लगे होंगे कि इस वक्त मैं हरिवंश राय बच्चन को क्यों याद कर रहा हूँ, क्योंकि आज जब हम अनलॉक टू में पदार्पण कर रहे हैं, ऐसे में हरिवंश राय बच्चन को याद करना एक हमारी प्राथमिकता बन गया है। सबसे पहले उनकी एक बहुत ही प्रसिद्ध कविता मधुशाला की चंद पंक्तियां मैं आपके लिए सुनाता हूँ। मृतबाओं के अंगूरों की आज बना लाया हाला, प्रीतम अपने हाथों से आज पिलाऊंगा प्याला। पहला भोग लगा लूं तुझको फिर प्रसाद जग पाएगा, सबसे पहले तेरा स्वागत करती मेरी मधुशाला। ये बहुत ही उनकी प्रसिद्ध कविता मधुशाला की अगर बात करें, और मधुशाला को आज यदि हम आज के इस वर्तमान युग में यथार्थ में देखें तो आज हमारी मधुशाला वो मधुशाला नहीं जिसकी कल्पना या जिसको अपनी लेखनी से हरिवंश राय बच्चन ने उकेरा था। आज मधुशाला की परिभाषा हमारी Liquor Shops बन गई हैं और हमारे बार्स बन गए हैं, हमारे नाइट क्लब बन गए हैं जहाँ पर लिकर सर्व की जाती है। लेकिन अफसोस, लॉकडाउन या फिर कोरोना महामारी के प्रभाव हर जगह नज़र आ रहा है और हमारा जीवन इससे अछूता नहीं है। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता जिस तरह एक माह हो चुका है, अनलॉक वन समाप्त हो रहा है, अनलॉक टू में हम प्रवेश कर रहे हैं और लंबी लंबी कतारें आपने मधुशाला या फिर वाइन शॉप्स, Liquor Shops के बाहर देखी हैं और किस प्रकार डिफरेंट गवर्नमेंट्स ने एक्साइज ड्यूटी बढ़ा दी है रेवेन्यू कमाने के लिए। लेकिन आज एक अफसोस सबको मन में कचोट रहा है, क्योंकि हम बात कर रहे हैं Religious प्लेसेस की, क्योंकि COVID-19 ने एक डिप्रेशन, एक साइकोलॉजिकल परिवर्तन हमारे भीतर ला दिया है। आज घर में बैठकर, चाहे हम बड़ों की बात करें, बुज़ुर्गों की बात करें, बच्चों की बात करें या फिर कोई भी उम्र के व्यक्ति हैं, युवक युवतियाँ हैं, एक डिप्रेशन, चाहे सेहत को लेकर, अपनी हेल्थ को लेकर, अपनी जॉब को लेकर, एजुकेशन को लेकर, अपने कैरियर प्रोग्रेशन को लेकर, एक डिप्रेशन, एक माइंडसेट में परिवर्तन आया है। और इस माइंडसेट को परिवर्तित करने के लिए आज सरकार की तरफ से साइकोलॉजिस्ट का सहारा लिया जा रहा है। चाहे हम director of school education Jammu की अगर बात करें, संवाद के माध्यम से जो साइकोलॉजिस्ट है कहीं ना कहीं एक पॉजिटिव एनर्जी हमारे भीतर लाने का प्रयास कर रहे हैं। लेकिन सबसे महत्वपूर्ण बात, पॉजिटिव एनर्जी लाने का सबसे बड़ा सोर्स भगवान का घर है। चाहे हिंदू की बात करें, मुसलमान की बात करें, सरदार की बात करें, ईसाई की बात करें या कोई भी धर्म संप्रदाय के लोगों की बात करें, सजदे में जब सर झुकता है या मंदिर, मस्जिद, गुरुद्वारों में जब माथा झुकता है तो कहीं ना कहीं एक सुकून दिल को मिलता है, एक सकारात्मक ऊर्जा हमारे भीतर प्रवेश करती है। लेकिन विडंबना यह है कि जहां मधुशाला के किवाड़ खुल चुके हैं, बेशक आज वाइन शॉप्स, Liquor Shops में उतनी भीड़ नहीं है जो शुरुआती दौर में देखने को मिली थी। लंबी लंबी कतारें वहाँ देखने को मिली थी। आज के इस दौर में malls खुल चुकी हैं, जीवन आहिस्ता आहिस्ता मामूल पर आ रहा है। पूरे भारतवर्ष में जो धार्मिक स्थान हैं, मंदिर, मस्जिद खुल चुके हैं, लेकिन क्या कारण है कि केंद्र शासित जम्मू कश्मीर में अभी भी लोगों को इंतज़ार करना पड़ रहा है अपने इष्ट के पास जाने के लिए, वहाँ पर जाकर अपना माथा सजदा करने के लिए, सिर झुकाने के लिए और कहीं ना कहीं अपने भीतर जो घुटन है उसको दूर करने के लिए। जम्मू कश्मीर की अगर बात करें तो कई बड़े जो फेस्टिवल थे, चाहे हिंदुओं की बात करें, मुसलमानों की बात करें, बीत चुके हैं और उस पर कहीं ना कहीं एक अंकुश कोरोना वायरस के कारण प्रशासन द्वारा लगाया गया है। लेकिन अब जब पूरे भारतवर्ष में लॉकडाउन समाप्त हो गया है, अनलॉक टू भी शुरू होने जा रहा है, कल से वो भी प्रारंभ हो जाएगा। ऐसे में जो लोग हैं उनका ये अपील है प्रशासन से कि क्या कारण है कि मंदिर नहीं खोले गए। अगर मंदिर आहिस्ता आहिस्ता खोले जाएंगे, मस्जिद या Religious प्लेसेस की अगर बात करें, किसी एक धर्म विशेष संप्रदाय की हम बात नहीं कर रहे, इन जनरल बात कर रहे हैं, जो Religious प्लेसेस हैं अगर वो खोले जाएंगे, न केवल अर्थव्यवस्था में एक सुधार आएगा, क्योंकि इसके दो आयाम सामने आएंगे। एक तो इकोनॉमिकल आस्पेक्ट निश्चित तौर पर, क्योंकि जहाँ भी Religious प्लेसेस होंगे वहाँ उसके आसपास जो भी दुकानें उससे संबंधित होंगी, निश्चित तौर पर वहाँ काम करने वाले लोगों को रोज़गार का साधन मिलेगा, क्योंकि इस कोरोना महामारी में उनकी अर्थव्यवस्था निश्चित तौर पर प्रभावित हुई है। और जैसे जम्मू में बाहू फोर्ट बावे वाली माता जो इष्ट देवी है, वहाँ भी एक साइलेंट प्रोटेस्ट किया गया और मांग की गई प्रशासन से कि अनुमति दी जाए कि मंदिर खोले जाएं। ऐसी जगह जगह कहीं ना कहीं अपने ढंग से लोग अप्रोच कर रहे हैं रेस्पेक्टिव प्रशासन से, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट से कि उनको खोला जाए। दूसरा, अगर मंदिर, मस्जिद, गुरुद्वारे, चर्च या फिर धार्मिक बाकी धार्मिक प्लेस खुलते हैं तो निश्चित तौर पर एक साइकोलॉजिकल इफेक्ट भी देखने को मिलेगा। अपने अंदर लोगों के भीतर एक नई ऊर्जा का संचार निश्चित तौर पर होगा, ऐसा साइकोलॉजिस्ट, मनोवैज्ञानिकों का मानना है। और जहां सरकार ये प्रयास कर रही है कि जो लोग हैं जो कहीं ना कहीं डिप्रेशन का शिकार हो रहे हैं या हो चुके हैं, क्योंकि पिछले कुछ समय से लगभग जम्मू की अगर बात करें छः से सात आत्महत्या की घटनाएं हो चुकी हैं, जो अपने आप में दिल को जगोड़ने, झंझोड़ने वाली बात है। ज़रूरत इस बात की है कि इस पर एक ह्यूमन एंगल से चर्चा की जाए, क्योंकि सरकार प्रशासन की तरफ से कहा गया है कि जो गाइडलाइन अनलॉक वन के तहत चल रही है वो थर्ड जुलाई तक कंटिन्यू की जाएंगी। उसके बाद उसको दोबारा से रिव्यू किया जाएगा। और क्या ये मान के चलें कि एक एंगल से, ह्यूमन एंगल से इस पर बात की जाए और अगर जो रिलैक्सेशन दी जाए विद एसओपी जो इसके तहत COVID-19 के तहत डू एंड डोंट्स दिए गए हैं, उसके तहत अगर जो Religious प्लेसेस खुलेंगे तो कहीं ना कहीं लोगों में एक आत्म शक्ति का जागृत होगा और एक बेहतर तरीके से, क्योंकि अगर मन सशक्त होगा तो निश्चित तौर पर कोरोना वायरस को दूर करने में एक अहम भूमिका निभा पाएंगे। ऐसे में देखने वाली बात है कि आने वाले समय में क्या अर्थव्यवस्था को बेहतर करने के लिए मंदिर, मस्जिद या Religious प्लेसेस को खोला जाएगा, और दूसरा एक सकारात्मक ऊर्जा का संचार करने के लिए क्या आने वाले समय में जो हमारे Religious प्लेसेस जो जम्मू कश्मीर में इस वक्त एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से उनको खोलने की अनुमति नहीं दी गई है, क्या आने वाले समय में या थर्ड जुलाई के बाद उस पर एक हरा सिग्नल या एक मोहर प्रशासन की तरफ से दी जा सकेगी, ये देखने वाली बात है।